यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट देख लेते हैं तुर्किश की जो इंडिया में ये रूल करते थे, इन्होंने इस्टेब्लिश करा था। सो, जैसा कि हमें पता है कि मोहम्मद गोरी जो था यहाँ पे इसने क्या करा था, जो सेकंड बैटल ऑफ तराइन हुई थी, लास्ट टू लास्ट लेक्चर में हमने देखा था इसके बारे में डिटेल में। सो, यहाँ पे जो सेकंड बैटल हुई थी तराइन की 1192 में, इसमें मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था और उसे मार दिया था। क्लियर है। तो उसने क्या करा था, उसने यहाँ पे दिल्ली और अजमेर के ऊपर कब्जा कर लिया था। इसके बाद यहाँ पे वो वापस गजनी चला गया और यहाँ पे जो एक उसका ट्रस्टेड जो वफादार स्लेव था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसे यहाँ पे वाइसरॉय या गवर्नर बना दिया यहाँ पे। क्लियर है। जब यहाँ पे इसे पता चला कि जो गजनी है, सॉरी मोहम्मद गोरी है जो, उसकी मृत्यु हो चुकी है 1206 में, तो इसने अपने आप को स्वतंत्र कर लिया, इंडिपेंडेंट यहाँ पे ये यहाँ का राजा बन गया। तो इसने यहाँ पे स्थापना करी Slave Dynasty की 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक, जब यहाँ पे मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पे फर्स्ट सुल्तान बना ये दिल्ली का 1206 एडी में। और यहाँ पे ये जो डायनेस्टी है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इस डायनेस्टी को, Slave Dynasty को मामलुक डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है। तो यहाँ पे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, प्रीलिम्स के जैसे क्वेश्चन होते हैं कि Slave Dynasty को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपको पता होना चाहिए मामलुक डायनेस्टी के नाम से जाना जाता है। मामलुक यहाँ पे एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है स्लेव। क्लियर है। तो यहाँ पे जो Slave Dynasty, सो यहाँ पे इसने 1206 से लेके 1290 तक रूल जो किया था, सो ये जितना भी एम्पायर है यहाँ पे ये किंगडम इनके अंडर आता था Slave Dynasty में। ठीक है। तो चलिए यहाँ पे वन बाय वन सभी देख लेते हैं हम। सो फर्स्ट यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में देख लेते हैं। सो इसने 4 साल तक रूल किया था, 1206 से लेके 1210 एडी तक यहाँ पे रूल किया था। सो कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पे एक तुर्किश स्लेव हुआ करते थे और यहाँ पे एक हाई रैंक में थे यहाँ पे जो मोहम्मद गोरी की जो आर्मी हुआ करती थी और बहुत ही वफादार इनके हुआ करते थे। सो यहाँ पे इन्होंने इस्टेब्लिश करा यहाँ पे जो सल्तनत का रूलर अफगानिस्तान में और जो नदर्न पार्ट यहाँ पे भारत में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देखने को मिलेंगे। सो ये सारे एरियाज यहाँ पे इसके अंडर में आए, आते थे। सो यहाँ पे जो किंगडम इस्टेब्लिश करा गया था यहाँ पे इसके द्वारा, तो इसे क्या बोला जाता था, इसे Delhi sultanate बोला जाता था। सो स्टार्टिंग में यहाँ पे लाहौर यहाँ पे रूल किया जाता था, या यहाँ पे जो कैपिटल थी वो लाहौर में थी, और बाद में इसके द्वारा यहाँ पे दिल्ली यहाँ पे जो कैपिटल है उसे शिफ्ट किया गया। अब जब मोहम्मद गोरी की मृत्यु हुई उसके बाद ताजुद्दीन यल्दौज इनके द्वारा यहाँ पे गजनी को कैप्चर कर लिया गया था। क्लियर है, गजनी को कैप्चर कर लिया फोर्सफुली यहाँ पे और अपने आप को सुल्तान डिक्लेयर घोषित कर दिया था इन्होंने। उसके बाद इन्होंने नसीरुद्दीन गपाचा, सो इसे जो कि मुल्तान का गवर्नर था उसे हरा दिया और यहाँ पे जो मुल्तान था इसे भी अपने अंडर कैप्चर कर लिया था।
यहाँ पे ये जो तजाउद्दीन यलदोज ये जो थे, तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपना दावा करा दिल्ली के ऊपर भी। तो ऐसे में जब कुतुबुद्दीन ऐबक को पता चला इनके बारे में, तो उसने क्या करा, यहाँ पे अपनी सेना ला के यहाँ पे दोनों के बीच में युद्ध हुआ और यहाँ पे जो यलदोज इसे हरा दिया। हराने के बाद यहाँ पे ये वापस गजनी भाग गया, ठीक है, गजनी से फिर आगे भाग गया। तो यहाँ पे ऐबक ने गजनी के ऊपर भी ऑक्यूपाई यहाँ पे कर लिया था। अब यहाँ पे जो उसके बाद जो जयचंद के सक्सेसर थे हरिचंद्र, अब उसे भी यहाँ पे ये जो तुर्क्स, तो यहाँ पे ये जो तुर्क्स थे उन्हें बदायूं और फर्रुखाबाद से बाहर निकाल दिया गया था हरिचंद्र के द्वारा। जब यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक को बाद में पता चला कि यहाँ पे इस जगह पे जो तुर्क्स थे उसे भगा दिया गया, तो बाद में इसने क्या करा, यहाँ पे फिर से आक्रमण किया और यहाँ पे जो दोनों जगह थी उसे अपने कंट्रोल में ले लिया गया कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। अब यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक को लख बख्श के नाम से भी जाना जाता था। लख बख्श मतलब कि गिवर ऑफ द लैक्स, मतलब जो लाखों दान में दिया करता था, तो इसलिए यहाँ पे इसे दानशील, यहाँ पे दानी माना जाता था। सो, इसके द्वारा यहाँ पे कुवैत उल इस्लाम मॉस्क ये बनवाई गई दिल्ली में। सो, यहाँ पे देख लेते हैं हम कुवैत उल इस्लाम, ये जो मॉस्क यहाँ पे बनवाई गई थी ऐबक के द्वारा। और अढ़ाई दिन का झोंपड़ा ये अजमेर में बनवाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस वन। सो इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे आर्ट एंड कल्चर जब हम करेंगे। तो इनिशिएटेड यहाँ पे क्या हुआ था कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा यहाँ पे जो कुतुब मीनार है इसकी कंस्ट्रक्शन शुरू करवाई गई थी। अब यहाँ पे जो इसकी कंस्ट्रक्शन करवाई गई थी, यहाँ पे ये जो फर्स्ट मंजिल यहाँ पे ये सिर्फ इसके टाइम पीरियड के दौरान ही बनी थी। ये जो इसका टाइम पीरियड था 1206 से लेके 10 तक का, लेकिन यहाँ पे इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। यहाँ पे जब ये पोलो जो घोड़ों के ऊपर जो गेम होती है वो खेलते हैं, उसके ऊपर जब खेल रहा था नीचे गिर गया था, जिसकी वजह से मृत्यु हो गई थी। सो, आगे का यहाँ पे ये जो पोर्शन है ये बनवाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा, ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। सो, यहाँ पे जो कुतुब मीनार बनवाया गया था ये किसके ऑनर में बनाया गया था। अब यहाँ पे ऐसे नहीं कि यहाँ पे जो कुतुब मीनार, यहाँ पे ये जो नाम पड़ा है कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम से बना, नहीं, यहाँ पे ये गलत है, ठीक है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि यहाँ पे एक फेमस सूफी संत हुआ करते थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। सो इनके नाम के ऊपर यहाँ पे नाम रखा गया था कुतुब मीनार, ठीक है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट नहीं करवा पाए थे अपने टाइम पीरियड के दौरान। सो यहाँ पे इनकी मृत्यु हो गई थी 1210 एडी में जब ये चौगन यहाँ पे खेल रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो घोड़े के ऊपर यहाँ पे खेलते हैं यहाँ पे बॉल के साथ, तो इसे पोलो बोला जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं।
सो इल्तुतमिश 1210 से लेके 36 एडी तक का यहाँ पे इनका रूल यहाँ पे इनके द्वारा किया गया। सो ऐबक की मृत्यु के बाद आगे जो उनका पुत्र था आरम शाह, ठीक है, तो ये यहाँ पे गद्दी के ऊपर बैठता है। तो यहाँ पे आरम शाह ये एक वीक रूलर हुआ होते हैं यहाँ पे, इनकैपेबल रूलर। और यहाँ पे जो तुर्किश यहाँ पे जो अमीर्स या जो नोबल्स होते हैं, अब वो यहाँ पे इस चीज़ को विरोध करते हैं इसका यहाँ पे। तो तुर्किश चीफ्स यहाँ पे जो दिल्ली के, अब उनके द्वारा यहाँ पे इनवाइट करा जाता है जो कि गवर्नर होते हैं बदायूं के, मतलब कि यहाँ पे जो कुतुबुद्दीन ऐबक के सन इन लॉ होते हैं यहाँ पे ये जो इल्तुतमिश होते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पे इन्हें दिल्ली में न्योता दिया जाता है कि आप यहाँ पे आओ, यहाँ पे रूल करो। तो यहाँ पे जब आरम शाह को पता चलता है कि यहाँ पे इल्तुतमिश को यहाँ पे बुलाया गया रूल करने के लिए, तो वो बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो जाता है। वो क्या करता है, अपनी आर्मी लेके यहाँ पे इसके अगेंस्ट यहाँ पे बैटल करने आ जाता है। तो इल्तुतमिश यहाँ पे इसे हरा देते हैं और यहाँ पे वो खुद सुल्तान बन जाते हैं इल्तुतमिश। सो यहाँ पे जो नाम शमसुद्दीन इल्तुतमिश यहाँ पे इसका नाम, इनका नाम पड़ता है यहाँ पे। क्लियर है। तो यहाँ पे जो Delhi sultanate यहाँ पे इसकी स्थिति को मजबूत किया गया यहाँ पे इल्तुतमिश के द्वारा, और यहाँ पे इन्हें रियल फाउंडर भी माना जाता है Delhi sultanate का, इल्तुतमिश को। क्लियर है। तो जब यहाँ पे ये राजगद्दी के ऊपर बैठे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स का इनके द्वारा यहाँ पे सामना करना पड़ा। सो बहुत सारे जो कमांडर्स थे मोहम्मद गोरी के यहाँ पे, जैसे कि यलदाउज हो गया, गबाचा हो गया, अली मर्दन हो गया, ठीक है, तो इनके द्वारा यहाँ पे बहुत सारी चुनौतियाँ यहाँ पे पेश करी गई यहाँ पे इनके खिलाफ में। और इसके अलावा यहाँ पे जो मंगोल के राजा थे चंगेज़ खान, अब यहाँ पे इनकी ताकत भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज हो रही थी और यहाँ पे एक खतरा पैदा हो रहा था यहाँ पे जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है यहाँ पे सल्तनत के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इन सभी प्रॉब्लम्स का सामना इल्तुतमिश के द्वारा किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो इल्तुतमिश के द्वारा यलदोज को यहाँ पे हराया जाता है 1215 जो बैटल ऑफ तराइन यहाँ पे होती है। उसके बाद यहाँ पे गबाचा को पंजाब से भगा दिया जाता है 1217 में। इसके बाद 1220 में चंगेज़ खान यहाँ पे, इसके बाद 1220 में चंगेज़ खान ये क्या करते हैं, ख्वारिज्म जो एम्पायर होता है यहाँ पे एम्पायर, तो इसे पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर देते हैं। डिस्ट्रॉय करने के बाद यहाँ पे इल्तुतमिश यहाँ पे रियलाइज करते हैं कि यहाँ पे ये थोड़े से कूटनीतिक तो होते हैं यहाँ पे, सो यहाँ पे जो पॉलिटिकल यहाँ पे उस चीज़ को यहाँ पे समझते हैं राजनीति को कि यहाँ पे जो मंगोल्स हैं इनके साथ यहाँ पे युद्ध नहीं करना, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये पावरफुल होते हैं। तो यहाँ पे जब क्या होता है कि जो जलालुद्दीन मंगबरानी, यहाँ पे ये जो शाह ख्वारिज्म के जो शाह होते हैं उनका पुत्र होता है, जब ये मंगोल से भाग जाता है तो यहाँ पे ये इल्तुतमिश के दरबार में यहाँ पे पनाह मांगता है। लेकिन यहाँ पे इल्तुतमिश इस चीज़ को स्वीकार नहीं करते हैं, वो मना कर देते हैं, क्योंकि पता था कि अगर वो इन्हें पनाह देते थे तो बाद में जो चंगेज़ खान है वो इनके ऊपर आक्रमण कर देगा। तो इसके द्वारा यहाँ पे क्या बात रखी गई कि यहाँ का जो जलवायु है, यहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो आपके लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मंगोल में जैसे कि ऊपर अगर आप जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ऊपर बहुत ज़्यादा यहाँ पे सर्दी देखने को मिलेगी, ठंडा इलाका देखने को मिलेगा, और जो भारत का इलाका यहाँ पे देखने को मिलेगा ये गर्म देखने को मिलेगा। सो यहाँ का जलवायु उनके लिए सूटेबल नहीं होता है। तो ये कारण यहाँ पे इसके द्वारा यहाँ पे रखा गया। तो इससे यहाँ पे जो सल्तनत है उससे यहाँ पे डिस्ट्रक्शन से बचाया गया मंगोल से। तो 1226 और 27 के बीच में इल्तुतमिश ने यहाँ पे एक लार्ज आर्मी सेंड करी। यहाँ पे जो उनका बेटा था नसीरुद्दीन मोहम्मद महमूद, सो यहाँ पे इसने क्या करा, इवाज खान उस उन्हें हराया और यहाँ पे जो बंगाल और बिहार इसे अपने delhi sultanate में शामिल किया। अब सेम यहाँ पे एक कैंपेन यहाँ पे राजपूत जो चीफ्स थे उनके अगेंस्ट भी इनके द्वारा चलाया गया। सो, यहाँ पे रणथंभौर तो इसे कैप्चर कर लिया गया 1226 में और 1231 में यहाँ पे इल्तुतमिश के द्वारा। सो, यहाँ पे एक अथॉरिटी इस्टेब्लिश करी गई मंदौर के ऊपर, जालोर, बयान और ग्वालियर। सो इनके ऊपर यहाँ पे अपनी अथॉरिटी यहाँ पे इस्टेब्लिश की गई इल्तुतमिश के द्वारा। तो उसके बाद यहाँ पे इनके द्वारा एक ट्रस्टेड नोबल्स का यहाँ पे एक ग्रुप ऑर्गेनाइज किया गया, या ट्रस्टेड ऑफिसर जो थे यहाँ पे एक ग्रुप ऑफ 40 यानी कि 40 मेंबर का यहाँ पे एक ग्रुप इनके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, जिसे 40 बोला जाता है या चहलगनी के नाम से भी यहाँ पे इसे जाना जाता है। तो यहाँ पे ये जो तुर्किश आमीर्स या जो नोबल्स थे ये क्या करते थे, यहाँ पे ये एडवाइस दिया करते थे सुल्तान को और उनकी मदद किया करते थे यहाँ पे ये जो एडमिनिस्ट्रेशन चलाना होता है। सो इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद यहाँ पे जो ये जो 40 यहाँ पे चहलगनी था, यहाँ पे इनके पास बहुत ज़्यादा पावर आ जाती है। सो ये यहाँ पे डिसाइड करने लग जाते हैं कि कौन राजा बनेगा, कौन राजा नहीं बनेगा, किसे गद्दी पे बैठाना है किसे नहीं, तो बहुत ज़्यादा पावर इनके हाथ में आ जाती है। तो फाइनली यहाँ पे ये जो पावर होती है ये बालबन के द्वारा यहाँ पे इस चीज़ को एलिमिनेट या डिस्ट्रॉय किया जाता है। ठीक है, तो ये हम आगे देखेंगे। इल्तुतमिश के द्वारा यहाँ पे जो करेंसी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था वो था टंका यानी कि सिल्वर कॉइन्स और जीतल यानी कि कॉपर कॉइन्स। ठीक है, तो यहाँ पे टंका, ये जो सिल्वर कॉइन्स और कॉपर कॉइन्स यहाँ पे जीतल, तो इनके द्वारा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए गए थे। इनके द्वारा इक्ता सिस्टम भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। इसमें क्या था कि लैंड ग्रांट्स यहाँ पे सोल्जर्स को, नोबेलिटीज को यहाँ पे दी जाती है। तो ये इक्ता सिस्टम भी इनके द्वारा ही। अब जैसे कि यहाँ पे सैलरी ना देना उसकी जगह पे ये इक्ता सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था, मतलब कि ज़मीन दे देना और वहीं से टैक्स कलेक्शन करना यहाँ पे उनकी सैलरी के तौर पे। सो, जो कंस्ट्रक्शन का काम था कुतुब मीनार का वो इनके समय में पूरा किया गया था। सो, यहाँ पे इनके द्वारा पैटर्नाइज किया गया था मिनाज उस सिराज को। यहाँ पे ये जो ऑथर थे तबकात ए नासिरी, तो यहाँ पे ये जो बुक थी जो इनके द्वारा यहाँ पे लिखी गई थी, सो इन्हें भी यहाँ पे पैट्रोनाइज किया गया इल्तुतमिश के द्वारा। तो इन्हें यहाँ पे फादर ऑफ टॉम बिल्डिंग के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि यहाँ पे सुल्तानगढ़ी यहाँ पे ये जो दिल्ली में बनवाई गई थी, सो ये भी इन्हीं के द्वारा इल्तुतमिश के द्वारा ये बनवाई गई थी। क्लियर है? सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। सभी हिस्ट्री की जितनी भी प्लेलिस्ट है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो नेक्स्ट है यहाँ पे रजिया सुल्तान। सो यहाँ पे 1236 से लेके 39 एडी तक का टाइम पीरियड यहाँ पे इनके द्वारा जो रूल किया जाता है या 40 तक भी माना जाता है यहाँ पे 1236 से लेके 40 एडी तक का। क्लियर है? तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं इल्तुतमिश। अब इल्तुतमिश यहाँ पे चाहता था कि आगे जो उसका उत्तराधिकारी है वो रजिया सुल्तान होनी चाहिए यहाँ पे। नेक्स्ट, तो लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद जो आगे उसका पुत्र था रुकनुद्दीन फिरोज, उसने क्या करा यहाँ पे, उसने यहाँ पे राजगद्दी के ऊपर बैठ गया आर्मी लीडर की मदद के साथ। लेकिन यहाँ पे वो इतना अच्छा यहाँ पे रूलर नहीं था, वो एक वीक रूलर था। सो यहाँ पे तो रजिया ने क्या करा, यहाँ पे जो दिल्ली के लोग उनका सपोर्ट लेके और यहाँ पे मिलिट्री लीडर्स यहाँ पे कुछ यहाँ पे वो क्या गया, उन्होंने सपोर्ट करा रजिया को और यहाँ पे वो राजगद्दी के ऊपर बैठ गई। सो यहाँ पे ये फर्स्ट और लास्ट मुस्लिम वुमेन थी जिसने दिल्ली के ऊपर रूल किया था। सो यहाँ पे मिनाज उस सिराज के द्वारा यहाँ पे जो इतिहासकार थे इस समय के, जैसे कि हमने देखा था यहाँ पे जो इल्तुतमिश के द्वारा पैट्रोनाइज किया गया था इन्हें, तो यहाँ पे इनके द्वारा एक ग्रेट मोनार्क यहाँ पे थी ये, और वाइस बहुत ज़्यादा बुद्धिमान थी और न्याय देने वाली थी यहाँ पे, और यहाँ पे जो इनके कर्तव्य थे यहाँ पे लोगों के कल्याण के लिए उसे बहुत सही वे के साथ इनके द्वारा यहाँ पे पूरे किए गए। अब इनके द्वारा यहाँ पे जैसे जेंडर बायस यहाँ पे पक्षपात जो किया जाता है इस चीज़ का विरोध करा गया। ऑर्थोडॉक्स यहाँ पे जो पुरानी सोच यहाँ पे जो थी यहाँ पे कल्चर प्रैक्टिसेस यहाँ पे की जाती थी इस चीज़ का भी विरोध इनके द्वारा किया गया। और यहाँ पे जो मेल अटायर थी मतलब पोशाक थी उस चीज़ को यहाँ पे पहना गया इनके द्वारा। और यहाँ पे जो घूंघट यहाँ पे जो थी प्रथा यहाँ पे लेने की उस चीज़ को भी यहाँ पे हटाया गया इनके द्वारा। क्लियर है? तो यहाँ पे इस इनके द्वारा यहाँ पे इनके द्वारा मलिक जमालुद्दीन याकूत, सो इन्हें यहाँ पे अपॉइंट किया गया। एक्चुअल में यहाँ पे ये जो रजिया सुल्तान थी वो इनसे प्रेम करती थी। सो यहाँ पे इन्हें आमीर आखुर, यहाँ पे जो मास्टर ऑफ द हॉर्सेज होते हैं यहाँ पे एक बड़ी पोस्ट के ऊपर यहाँ पे इन्हें बिठाया। और यहाँ पे जो अदर नॉन तुर्क्स थे उन्हें भी यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट पोस्ट थी यहाँ पे वो दी गई रजिया सुल्तान के द्वारा।
अब यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे विद्रोह होने शुरू हो चुके थे बठिंडा में अल्तुनिया के द्वारा। अल्तुनिया यहाँ पे जो गवर्नर था बठिंडा के, अब उसने क्या करा, उसने यहाँ पे मना कर दिया था कि वो यहाँ पे जो सुपरमेसी है रजिया की उस चीज़ को स्वीकार नहीं करेगा। अब ऐसे में अल्तुनिया यहाँ पे उसने क्या करा, जब यहाँ पे ये वहाँ पे आक्रमण करने के लिए पहुंचे, मतलब कि इस चीज़ को जो ये विद्रोह हो रहा था, रिवोल्ट हो रहा था, इस चीज़ को सप्रेस करने के लिए जब वहाँ पे गए तो अल्तुनिया ने यहाँ पे याकूत को मार दिया और यहाँ पे रजिया को कैदी बना लिया गया था। अब रजिया ने क्या करा, यहाँ पे अल्तुनिया से बाद में शादी कर ली और दोनों ने यहाँ पे दिल्ली की तरफ मार्च करना शुरू कर दिया। मार्च क्यों किया था यहाँ पे, उसके पीछे कारण ये था कि यहाँ पे जो नोबिलिटी थे यहाँ पे, अब यहाँ पे ये नहीं चाहते थे कि यहाँ पे रजिया, क्योंकि यहाँ पे उनके इशारों पे नहीं नाच रही थी, मतलब कि जैसा वो कह रहे थे वैसा नहीं कर रही थी। अब इसके द्वारा यहाँ पे जैसे जो यहाँ पे जैसे याकूत हो गए या नॉन जो तुर्क्स हो गए यहाँ पे, उन्हें यहाँ पे एक बड़ी बड़ी पोस्टों के ऊपर बिठा दिया था, यहाँ पे इनकी बात उनके द्वारा नहीं मानी गई। तो इस चीज़ के लिए यहाँ पे वो इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो चुके थे और उन्होंने यहाँ पे रिवोल्ट शुरू कर दिया उसके अगेंस्ट में अपने ही प्रोविंस में। अब यहाँ पे उसकी यहाँ पे मृत्यु कर दी गई। यहाँ पे रजिया सुल्तान के एक षड्यंत्र रचा गया यहाँ पे। सो कैथल के पास यहाँ पे जो हरियाणा में है वहाँ पे उनकी मृत्यु कर दी गई थी जब वो अपने एम्पायर को वापस प्राप्त करने के लिए यहाँ पे आ रही थी। क्लियर है? तो ये स्टोरी है यहाँ पे रजिया सुल्तान की। सो चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं यहाँ पे नसीरुद्दीन महमूद। सो 46 से लेके 66 तक यहाँ पे इनके द्वारा रूल किया गया था। लेकिन इससे पहले यहाँ पे जो टाइम पीरियड है 40 से लेके 46 के बीच में यहाँ पे और भी यहाँ पे जो रूलर थे उन्होंने रूल किया था। सो, रजिया की मृत्यु के बाद यहाँ पे जो चहलगनी, अब इनकी जो पावर थी वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी थी। अब यहाँ पे ये डिपेंडेंट थे, खुद यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल थे कि किसे राजा बनना है किसे राजा नहीं बनना है, वो अब इनके हाथ में आ चुकी थी सारी पावर। अब यहाँ पे बहराम शाह 1240 से लेके 42 के बीच में इनके द्वारा यहाँ पे राज्य किया गया। फिर मसूद शाह 42 से लेके यहाँ पे 46 तक इनके द्वारा यहाँ पे रूल किया गया था। सो, उसके बाद यहाँ पे इन्हें सुल्तान कभी बनाया जाता था कभी हटाया जाता था। सो ये इनके पास इतनी ज़्यादा पावर आ चुकी थी। अब ऐसे में उसके बाद यहाँ पे 1246 में जो नसीरुद्दीन महमूद यहाँ पे इन्हें राजगद्दी के ऊपर बैठाया गया था। सो सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद इनकी मृत्यु 1266 में हुई थी। यहाँ पे बहुत ही अच्छे यहाँ पे ये रूलर थे, लेकिन यहाँ पे इनकी बिहाफ पे जो ज़्यादातर फैसले लिए जाते थे वो बलबन के द्वारा लिए जाते थे। अब जैसे कि यहाँ पे ये जो 40 यहाँ पे इनके द्वारा ये जो ऑर्गेनाइज किया गया था ग्रुप ऑफ 40, उन्हीं में से एक थे यहाँ पे बलबन।
तो ज़्यादातर पावर का यहाँ पे जो इस्तेमाल था वो इनके द्वारा किया जा रहा था। इन्होंने बाद में क्या करा, इन्होंने अपने मास्टर नसीरुद्दीन को यहाँ पे जहर खिला दिया और यहाँ पे इस तरह तख्ता पलट करके ये खुद यहाँ का सुल्तान बन गया था। सो, अगर आपको नोट्स चाहिए ये पीडीएफ फाइल की फॉर्मेट में बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर, नीचे कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे नंबर गिवन है, व्हाट्सएप के ऊपर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। सो, गियासुद्दीन बलबन के बारे में देख लेते हैं 66 से लेके 87 एडी तक। सो, यहाँ पे इनके द्वारा राज्य किया गया, अभी रूल किया गया, यहाँ पे जितने भी इल्तुतमिश फैमिली के मेंबर थे उन सभी को मारा गया यहाँ पे बलबन के द्वारा। तो यहाँ पे ये जितनी भी पावर थी उसको यहाँ पे सेंट्रलाइज किया गया और अपने हाथों में यहाँ पे ले लिया गया था। अब यहाँ पे जितने भी यहाँ पे ऑपोजिशन यहाँ पे इसके खिलाफ हो रही थी, इंटरनल या एक्सटर्नल रिवोल्ट यहाँ पे जो विद्रोह हो रहे थे उस सभी को यहाँ पे सप्रेस किया गया बलबन के द्वारा। सो, इनके द्वारा जो पॉलिसी अपनाई गई थी वो ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी अपनाई गई थी, वॉरफेयर की पॉलिसी को अपनाया गया था, मारकाट ये सब कुछ इनके द्वारा की जाती थी। सो, यहाँ पे जो स्पाई सिस्टम इनके द्वारा यहाँ पे एस्टैब्लिश करा गया कि यहाँ पे वो इन्हें इन्फॉर्म कर सके कि उनके खिलाफ कोई भी साजिश अगर कर रहा है तो उसे वो पहले ही मार दे। तो इस प्रकार का यहाँ पे वो चाहता था कि यहाँ पे लॉयलिटी होनी चाहिए लोगों के प्रति, राज्य के प्रति, लोगों के बीच में, ठीक है, वफादारी होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो पर्शियन कस्टम्स थे जैसे कि सिजदा और पाइबोस, तो ये इनके द्वारा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था बलबन के द्वारा। क्लियर है? तो इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए कि किन के द्वारा भारत में ये चीज यहाँ पे सिजदा और पाइबोस किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, ये बलबन के द्वारा किया गया था। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। सिजदा क्या होता है, यहाँ पे एक कस्टम होता है इस प्रकार का कि कोई भी पर्सन है वो अपने घुटनों के बल झुकेगा और यहाँ पे वो ग्राउंड को टच करके यहाँ पे जो अपना माथा है उसे धरती पे लगाएगा यहाँ पे सुल्तान के सामने, तो इसे बोला जाता है सिजदा। और पाइबोस, सो यहाँ पे एक कस्टम है जो कि यहाँ पे बेंड होना यहाँ पे सुल्तान के सुल्तान के सामने और यहाँ पे किस करना उनके पैरों को, तो यहाँ पे ये जो प्रथा चलाई गई थी वो थी पाइबोस। क्लियर है? तो यहाँ पे एक लॉयलिटी शो करने की यहाँ पे अपने बादशाह को, तो ये यहाँ पे चलवाया गया था, यहाँ पे ये जो कस्टम थे बाई बलबन के द्वारा। सो, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रलाइज्ड आर्मी इनके द्वारा इंट्रोड्यूस की गई, यहाँ पे मिलिट्री डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किया गया जिसे दीवाने अर्ज के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे इनके द्वारा एक ऑर्डर किया गया है यहाँ पे कि मिलिट्री अफेयर को फाइनेंस डिपार्टमेंट से अलग किया जाए, फाइनेंस डिपार्टमेंट को दीवाने वाजर्त बोला जाता है यहाँ पे। सो, इनके द्वारा एक टाइटल भी लिया गया था जिल्ले राही, तो इसका मतलब होता है शेडो ऑफ द गॉड, ठीक है, यानी कि गॉड का शेडो, तो ये इसका मतलब होता है। सो, यहाँ पे ये जो ग्रुप ऑफ फोर्टी की जो पावर थी इस चीज को खत्म किया गया था यहाँ पे अभी बलबन के द्वारा, ठीक है, यहाँ पे जो चहलगनी थी यहाँ पे इस चीज को खत्म किया गया था।
सो, बलबन यहाँ पे इसने Delhi sultanate को और ज़्यादा मजबूत किया। यहाँ पे जो गवर्नमेंट फॉर्म या इंस्टीट्यूशन फॉर्म थी इस चीज़ को भी पर्टिकुलरली यहाँ पे मजबूत किया और यहाँ पे अपना एक्सपेंशन आगे की तरफ इसने शुरू किया। लेकिन यहाँ पे इनकी जो मृत्यु वो 1287 में हो गई थी। उसके बाद यहाँ पे कैक्यूबाद सो 87 से लेके 90 तक इनके द्वारा रूल यहाँ पे किया गया था। सो बलबन की मृत्यु के बाद यहाँ पे जो नोबल्स थे उन्होंने क्या करा, यहाँ पे जो आगे उनका जो ग्रैंडसन था कैकुबाद, यहाँ पे इसे राजगद्दी के ऊपर बिठाया गया था। लेकिन यहाँ पे इसे भी जल्दी रिप्लेस कर दिया गया। उसके पुत्र यहाँ पे जो उसका सन था काइमूर, सो वो राजगद्दी के ऊपर बैठा है, लेकिन यहाँ पे बहुत कम समय के लिए बैठा था, सिर्फ तीन महीने के लिए ये बैठा था। सो बलबन के यहाँ पे राज्य के दौरान यहाँ पे फिरोज, ये क्या था, यहाँ पे एक वार्डन था यहाँ पे जो मार्च करता था, मतलब नॉर्थ वेस्ट की तरफ यहाँ पे जितनी भी फाइट वगैरह जो लड़ी जा रही थी, जैसे कि यहाँ पे जो बैटल लड़ी गई थी मंगोल्स के अगेंस्ट में, उसमें जो विजय हासिल की थी उसमें कौन था, यहाँ पे फिरोज था। अब यहाँ पे इसे अरेजे मामूलिक, अरीजे मुमालिक के नाम से भी जाना जाता है यहाँ पे फिरोज को। तो इसने क्या करा, 1290 में फिरोज ने क्या करा, यहाँ पे एक बोल्ड स्टेप उठाया और काइमूर की हत्या कर दी और यहाँ पे राजगद्दी अपने कब्जे में ले ली। तो इस प्रकार से यहाँ पे खलजी डायनेस्टी का इस्टेब्लिशमेंट होता है। सो slave dynasty खत्म हो जाती है। फिरोज ने यहाँ पे राजगद्दी को यहाँ पे प्राप्त किया और यहाँ पे टाइटल लेता है ये जलालुद्दीन खलजी का। तो इस प्रकार से यहाँ पे खलजी जो डायनेस्टी वो।